प्रिष्ट संख्या 120 आत्मा का ताब नागपूर स्कूल की परिक्षा में मैं कक्षा में प्रथम आया दस में से नौ विशायों में मुझे विशेश योग्यता प्राप्त हुई इसे से मुझे बड़ी मदद मिली पिताजी रिटायर हो चुके थे अब मुझे नौकरी ढूणनी थी मैं गोंदिया यानि महराष्टर में स्थित एक स्थान में ड्रॉइंग का अध्यापक बन गया महिने भर में ही मुझे बंबई में जे जे स्कूल आफ आर्ट में अध्यायन के लिए मध्य प्रांथ की सरकारी छात्र बृत्ती मिली यह सितंबर 1949 की बात है मैंने अमरावती के गवर्णमेंट नॉर्मल स्कूल से त्याग बत्र दे दिया जब तक मैं बंबई पहुँचा तब तक जे जे स्कूल में दाखिला बंध हो चुका था दाखिला हो भी जाता तो उपस्थिती का प्रतिशत पूरा ना हो पाता छात्र बृत्ती वापस ले ली गई सरकार ने मुझे अकोला में ड्रोइंग अध्यापक की नौकरी देने की पेशकश की मैंने तै किया कि मैं लोटूंगा नहीं बंबई में ही अध्याण करूंगा मुझे शहर पसंद आया वातावरन पसंद आया गैलरियों और शहरों में अपने पहले मित्र पसंद आये और भी अच्छी बात यह हुई कि मुझे एक्सप्रेस ब्लॉक स्टूडियो में डिजाइनर की नौकरी मिल गई यह स्टूडियो फिरोज शाह मेहता रोड पर था एक बार फिर कड़ी मेहनत का दौर चला करीब साल भर में ही स्टूडियो के मालिक श्री जलील और मैनेजर श्री हुसैन ने मुझे मुझे डिजाइनर बना दिया सुबह दस बजे से शाम छह बजे तक मैं दफ्तर में काम करता फिर मैं अध्यायन के लिए मोहन आर्ट क्लब जाता और फिर जेकब सरकल जहां भाई के परिचित एक टैक्सी ड्राइवर ने मुझे रहने की जगह दे रखी थी उसने कहा कि मैं तो टैक्सी राद को ही चलाता हूं तो तुम वहाँ सो सकते हो प्रिश्प संख्या 121 वह दिन में कमरे पर लोटता यह छोटा सा कमरा जेकब सरकल साथ रास्ता में पहली मंजिल पर था एक रात जब साड़े नौ बजे में कमरे पर पहुँचा हम लोग कभी भी राजनीती या किसी तरह की संदिग्ध गती विधियों में शामिल नहीं हुए थे मेरी तो अकल गुम हो गई मैं तुरंथ पुलिस स्टेशन जाकर कमिशनर से मिला उन्हें बताया कि मैं एक विद्यार्थी हूं जेकब सरकल में रहता हूं मेरे कमरे के बाहर पुलिस वाला खड़ा है और मुझे अंदर नहीं जाने दे रहा है उन्होंने बताया कि मेरे टैक्सी ड्राइवर मित्र रॉल्फ या मुझ पर शक नहीं है रॉल्फ की टैक्सी में किसी ने एक सवारी की छूरा मार कर हत्या कर दी थी अगले दिन मैंने जलील साहब को राम कहानी सुनाई तो उन्होंने मुझे आठ डिपार्टमेंट में कमरा दे दिया मैं फर्ष पर सोता वे मुझे रात ग्यारह बारह बजे तक गलियों के चित्र या तरह तरह के स्केच बनाते देखते कभी कभी वे कहते तुम बहुत देर तक काम करते रह गए अब सोजाओ कुछ महीने बाद उन्होंने मुझे एक शानदार ठिकाना देने की पेशकस की उनके चचेरे भाई के छटी मंजिल के फ्लैट का एक कमरा उसमें दो पलंग पड़े थे उनकी योजना यह थी कि अगर मैं उनके साथ यहां काम करता रहा तो मुझे कला विभाग का प्रमुक बना दिया जाएगा मैं जेकब सरकल का साथ रस्ते वाला घर और उसका गलीज वातावरन छोड़कर नए ठिकाने पर आ गया और पूरी तरह अपने काम में डूब गया इसका परिणाव यह हुआ कि चार बरस में 1948 में Bombay Arts Society का स्वर्ण पदक मुझे मिला इस सम्मान को पाने वाला मैं सबसे कम आयू का कलाकार था दो बरस बाद मुझे फ्रांस सरकार की छात्र वित्ती मिल गई मैंने खुद को याद दिलाया भगवान के घर देर है, अंधेर नहीं मेरे पहले दो चित्र, 9 बर, 1949 में Arts Society of India की प्रदर्शनी में प्रदर्शित हुए उदगाटर में मुझे आमंत्रित नहीं किया गया क्योंकि मैं जाना माना नाम नहीं था अगले दिन मैंने Times of India में प्रदर्शनी की समीख्षा पढ़ी कला समीख्षक, रुडॉल्फ वान लेडिन ने मेरे चित्रों की काफी तारीफ की थी प्रिष्ट संख्या, 122 उसका पहला वाक्य मुझे आज भी याद है इन में से कई चित्र पहले भी प्रदर्शित हो चुकी है और नयों में कोई नई प्रतिवा नहीं दिखी हाँ, S.H. रजा के नाम की छात्र के एक दो जल रंग लुभावने है उन में संयोजन और रंगों के दक्ष प्रयोग की जबरदस्त समझदारी दिखती है दोनों चित्र 40-40 रुपए में बिग गए एक्स्प्रेस ब्लॉक स्टूडियोज में 8-10 घंटा रोज काम करने के बाद भी महीने भर में मुझे इतने रुपए नहीं मिल पाते थे वेनिस अकादमी के प्रोफेसर वाल्टर लैंग हैमर से भेंट हुई तो उन्होंने जर्मन उच्चारण वाली अंग्रेजी में कहा रुडॉल्फ वॉन लैडन भी क्रीपा बनाए रखते थे इसके बाद वियना के एक कला संग्राहक इम्मैनुविल श्लैसिंगर मेरे काम के प्रशनसक बने यह मेरी बहु मुल्य उपलब्धी थी समय के साथ साथ चीजें होती चली गई प्रोफेसर लैंगहेमर ने काम करने के लिए अपना स्टूडियो दे दिया वे दा टाइम्स अफ इंडिया में आर्ट डिरेक्टर थे मैं दिन में उनके स्टूडियो में चित्र बनाता शाम को चित्र उन्हें दिखाता तो वे बारीकी से उसका विशलेशन करते मेरे काम में उनकी रुची बढ़ती गई मेरा काम निखरता गया वे मेरे चित्र खरीदने लगे और आखिर मेरे लिए नौकरी छोड़कर कला के अध्यान में जुट पाना संभव हो सका 1947 में मैं जेजे स्कूल आफ आर्ट का नियमित छात्र बन गया क्योंकि अब मैं नौकरी किये बिना भी अपनी फीस और रहने का खर्चा उठा सकता था भले ही 1947 और 1948 में मैं तो पून घटनाएं घटी हूँ मेरे लिए वे कठिन बरस थे पहले तो कल्यान वाले घर में मेरे पास रहते मेरी मा का देहान थो गया पिता जी मेरे पास ही थे वे मंडला लोट गए मई 1948 में वे भी नहीं रहे वे भाजन की त्रासदी के बावजूद भारत सुतंत्र था उत्सा था उदासी भी थी जीवन भर अचानक जिम्मेदारियों का बोज आपड़ा हम युवा थे मैं 25 बरस का था लेखकों, कवियों, चितरकारों की संगत थी हमें लगता था कि हम पहार हिला सकते हैं और सभी अपने अपने क्षेत्रों में अपने माध्यम में सामर्थे भर बढ़िया काम करने में जुट गए क्रिष्ट संख्या 123 देश का विभाजन महात्मा गांधी की हत्या क्रूर घटना थी व्यक्तिगत स्तर पर मेरे माता पिता की मृत्यू भी ऐसी ही क्रूर घटना थी हमें इन क्रूर अनुभवों को आत्म साथ करना था हम उससे उबर काम में जुट गए 1948 में मैं श्री नगर आया वहाँ चित्र बनाए ख्वाजा अहमद अब्बास भी वही थे कश्मीर पर कब आयली? कबीलों का? आकर मन हुआ तब तक मैंने तै कर लिया था कि भारत में ही रहूंगा मैं श्री नगर से आगे बारामूला तक गया घुसपैठियों ने बारामूला को ध्वस्त कर दिया था मेरे पास कश्मीर के तत्कालीन प्रधान मंतरी शेख अब्दुल्ला का पत्र था जिसमें कहा गया था कि यह एक भारती एक अलाकार है इन्हें जहां चाहें वहां जाने दिया जाए और इनकी हर संभव सहायता की जाए एक बार मैं बस से बारामूला से लोट रहा था या वहां जा रहा था तो स्थानिये कश्मीरियों के बीच मुझ पैंट धारी शहराती को देख कर एक पुलिस वाले ने मुझे बस से उतार दिया मैं उसके साथ चल दिया उसने पूछा कहां से आये हो नाम क्या है मैंने बता दिया कि मैं रजा हूँ बंबई से आया हूँ शेख साहब की चिठी उसे दिखाई उसने सलाम ठोका और परिशानी के लिए माफी मांगता हुआ चला गया मेरे चित्र देखने के बाद उन्होंने जो टिपणी की वह मेरे लिए बहुत महत्तोपूर्ण रही उन्होंने कहा तुम प्रतिभाशाली हो लेकिन प्रतिभाशाली युवा चित्रकारों को लेकर मैं संदेहशील हूँ तुम्हारे चित्रों में रंग है भावना है लेकिन रचना नहीं है तुम्हें मालूम होना चाहिए कि चित्र इमारत की ही तरह बनाया जाता है आधार नीव दिवारें चत और तब जाकर वह टिकता है मैं कहूंगा कि तुम सेजा का काम ध्यान से देखो इन टिपणियों का मुझ पर गहरा प्रभाव पड़ा बंबई लोटकर मैंने फ्रेंच सीखने के लिए अल्यांस फ्रांसे में दाखिला ले लिया फ्रेंच पेंटिंग में मेरी खासी रूची थी लेकिन मैं समजना चाहता था कि चित्र में रचना या बनावट वास्तों में क्या होगी प्रिष्ट संख्या 124 1950 में एक गंभीर वारतालाग के दोरान फ्रेंच दूतावास के सांस्कृतिक सचीव ने मुझसे कहा तुम फ्रांस जाकर कला का अध्यान क्यों करना चाहते हो मैंने पूरे आत्म विश्वास से उत्तर दिया फ्रेंच कलाकारों का चित्रण पर अधिकार है फ्रेंच वेंटिंग मुझे अच्छी लगती है तुम्हारे पसंदिदा कलाकार सेजा, वान, गौग, गोगा और पिकासो मातीस, शागाल और ब्रॉक पिकासो के बारे में तुम्हारा क्या विचार है? मैंने कहा पिकासो का हर दौर महत्वपूर्ण है क्योंकि पिकासो जीनियस है वे इतने खुश हुए कि मुझे एक के बजाए दो बरस के लिए छात्रवृत्ती मिली मैं सितंबर में फ्रांस के लिए निकला और दो अक्तुबर उनिस्तोपचास को मारसे ही पहुँचा यूँ पैरिस में मेरा जीवन प्रारंब हुआ मैं अपने कुटुम्ब के युवा लोगों से कहता रहता हूँ कि तुम्हें सब कुछ मिल सकता है बस तुम्हें मेहनत करनी होगी चित्रकला व्यावसाय नहीं अंतरात्मा की पुकार है इसे अपना स्तर्वस्तो देकर ही कुछ ठोस परिणाम मिल पाते है केवल जहरा जाफरी को कार्य करने की ऐसी लगन मिली वह पूरे समर्पन से दमोह शहर के आसपास के ग्रामीनों के साथ काम करती है कल मैंने उन्हें फोन किया या जानने के लिए कि वह दमोह में क्या कर रही है उन्हें बड़ी खुशी हुई कि मुझे यानि सूर्य प्रकाश उस ग्रामीन स्तरी का पती जो अपने पती का नाम नहीं ले रही थी का किस्सा याद है मैंने द्रिश्टता से उन्हें बताया कि बिन मांगे मोती मिले मांगे मिले नाभीक मेरे मन में शायद युवा मित्रों को यह संदेश देने की काम ना है कि कुछ घटने के इंतिजार में हाथ पर हाथ धरे ना बैटे रहो खुद कुछ करो जरा देखिए अच्छे खासे संपन परिवारों के बच्चे काम नहीं कर रहे जबकि उन में तमाम संभावनाएं है और यहां हम बेचैनी से भरे काम किये जाते हैं मैं बुखार से छटपटाता सा अपनी आत्मा अपने चित्त को संतप्त किये रहता हूँ मैं कुछ ऐसी बात कर रहा हूँ जिसने खामी लगती है यह बहुत घजब की बात नहीं है लेकिन मुझ में काम करने का संकल्प है भगवत गीता कहती है जीवन में जो कुछ भी है वह तनाव के कारण है बचपन जीवन का पहला चरण एक जागरिती है लेकिन मेरे जीवन का बंबई वाला दौर भी जागरिती का चरण ही था कई निजी मसले थे जिन्हें सुल्जाना था मुझे आजीवी का कमानी थी मैं कहूंगा कि पैसा कमाना महतोपूर्ण होता है वैसे अंतता वह महतोपूर्ण नहीं ही होता उत्तरदायित्व होते हैं किराया देना होता है फीस देनी होती है अध्ययन करना होता है काम करना होता है कुल मिलाकर स्थिती खासी जटिल थी मेरे माता पिता के न रहने और राश्ट्रपिता महात्मा गांधी को खो देने से जटिलता और बढ़ी अब्यास पाठ के साथ एक, रजा ने अकोला में ड्रोइंग अध्यापक की नौकरी की पेशकर्ष क्यों नहीं सुईकार की दो, बंबई में रहकर कला के अध्यायन के लिए रजा ने क्या-क्या संगर्ष किये? तीन, भले ही 1947 और 1948 में मैं तवपून घटनाएं घटी हूँ, मेरे लिए वे कठिन बरस थे, रजा ने ऐसा क्यों कहा? चार, रजा के पसंदीदा फ्रेंच कलाकार कौन थे? तुम्हारे चित्रों में रंग है, भावना है, लेकिन रचना नहीं है, तुम्हें मालूम होना चाहिए कि चित्र इमारत की तरह बनाया जाता है, आधार, नीव, दिवारें, बीम, छत और तब जाकर वे टिकता है, यह बात क, किसने, किस अंदर में कही? खा, रजा पर इसका क्या प्रभाव पड़ा? पाठ के आसपास एक, रजा को जलील साहब जैसे लोगों का सहारा ना मिला होता, तो क्या तब भी वे एक जाने माने चित्रकार होते? तरक सहित लिखिए दो, चित्रकला व्यवसाय नहीं, अंतरात्मा की पुकार है, इस कथन के आलोक में कला के वर्तमान और भविश्य पर विचार कीजिए तीन, हमें लगता था कि हम पहाड हिला सकते हैं, आप किन ख्षणों में ऐसा सोचते हैं? चार, राजा रवी वर्मा, मकबूल फिदा हुसैन, अमरता शेर गिल के प्रसिद चित्रों का एक अल्बम बनाईे भाखा की बात एक, जब तक मैं बंबई पहुँचा, तब तक जेजे स्कूल में दाखिला बंध हो चुका था इस वाक्य को दूसरे तरीखे से भी कह सकते हैं मेरे बंबई पहुचने से पहले जेजे स्कूल में दाखिला बंध हो चुका था नीचे दिये गए वाक्यों को दूसरे तरीके से लिखिए, जब तक मैं प्लेटफॉर्म पहुंचती, तब तक गाड़ी जा चुकी थी, जब तक डॉक्टर हवेली पहुंचता, तब तक सेट जी की मृत्ति हो चुकी थी, जब तक रोहित दर्वाजा बंद करता, तब तक उस उसमा का ताप, पाठ में कई शब्द ऐसे आए हैं, जिसने ओ का इस्तेमाल हुआ है, जैसे ओफ, ब्लॉक, नॉर्मल, नीचे दिये गए शब्दों में, यदि ओ का इस्तेमाल किया जाए, तो शब्द के अर्थ में क्या परिवर्टन आएगा? दोनों शब्दों के वाक्य प्रयोग करते हुए, अर्थ के अंतर को स्पष्ट कीजिए, हाल, काफी, बाल